नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्पेक्टरम मॉडर्न हिस्ट्री की एक और वीडियो में आपका सौगत है पार्ट 55 है यह देखते हैं यहां पर क्या के चीजों के बारे में बात करेंगे देखिए शत्य शोधक समाज के बारे में यहां पर बात होगी जहां पर मैं के बारे में हम लोग यहां पर देखेंगे आगे मनेस पहले दोस्तों मैं आपको यह बता दू कि देखिए गोपाल कृष्ण गोखले जी की में पूरी बायोग्राफी उनके लाइफ के क्या क्या चीवमेंट से जो जो भी इंपॉर्ण चीज़े हैं उस पर मैं एक वीडियो अलड़ी बना चुका हूँ गोपाल गुष्ण गोखले को मेरे नाम के साथ यूट्व में सर्च मारी आपको यह वीडियो मिल जाएगी साथ साथ जोतिपा फूले जी के मैं बायोग्राफी बना चुका हूँ उन्होंने 37 शोदक समाच के लिए क्या क्या किया है इसके उपर ना भूले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा आप उसको जॉइन कर लिजे इस्टाग्राम पे आप मुझसे जुड़के मुझसे थोड़ी बहुत बात चीत कर सकते हैं मैं जदद जद सवालों के जवाब देने कोशिश करूँगा साथ साथ मेरे दौरा बनाई गई MCQ Modern History की Questions की वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल के Member ही बन सकते हैं नीचे Join बटन पे दबाईए वहापे आपको वीडियो मिल जाएगी पूरी Information मिल जाएगी क्या कि आपक आपको पता है कि कास्ट सिस्टम कुछ इस आधार पे बटा हुआ था कि एक कास्ट के लोग एक ही जॉब में involved होंगे आप देखेंगे कि जोतिबा फूले जी ने Upper Class Domination के अगेंस्ट एक बहुत बड़ा मोमेंट चलाया ब्रह्मिनिकल सुप्री मैसी के अगेंस्ट उन्होंने एक बहुत बड़ा मोमेंट चलाया एक बहुत ही revolutionary figure थे हैं इन्होंने अपनी wife को भी पढ़ाया और अपने wife को अपन सत्य शुदक समाज को क्या बोला जाता था truth seekers society नोंने कब found किया 1873 में का आप देखेंगे इस समाज की ज़्यादा तर लीडर शी थी ज़्यादा तर जो इसकी membership थी वो backward classes से थी तो आपको इसमें मालीस, तेलीस, कुनबी, सारीस, धंगर्स जो उस समय के society की so-called backward communities थी वो भी थी लेकिन सत्य शुदक समाज में कोई upper class का person उसके लिए ज़्यादा जगा थी अगर वो lower classes के लिए fight कर रहा है देखें upper class के सब लोग दबाते नहीं थे, कुछ बहुत ऐसी minuscule लोग थे upper class में जो की वो चाहते थे कि overall Hindu society मिलके एक बड़ी society, strong society बने, तो वो lower class के upliftment के जो की lower class, backward class, woman और आप कैसे थे girl education में interested हो, girl education में ये सब चीज़ों में कुछ करना चाहे, अगर आप बात करो सत्य सुदक समाज की, तो सत्य सुदक समाज के दो एम थे, social service, social service में obvious सी बात है, society में उस समय पर जो दक्यान उसी ख्यालाते हैं, उनको हटाना, society के mental level को, social level को ब अगर आप अच्छे से educated हो, आपने चीज़ें पढ़ लिख रखी हैं, तो obvious सी बात है, आपकी जो सोच ही होगी, वो बहुत mature होगी, आप अच्चा सोचोगे, आगे का सोचोगे, अगर आप पढ़ लिखें नहीं हो, तो obvious सी बात है, आपकी जो सोच है, वही दक्यान उसी हो गुलाम गिरी, अपने किताबों के थूप, इन्हेंने local masses को बताया, कि आप inspire होई है, ये caste hierarchy के against लड़िये, women's को बताया, कि जो भी आपको दबाता है, आपको दबाना मत सहिए, आगे आईए, अपने rights के लिए आवाज मांगिए, आप देखो कि दो-तीन theories के आधार पर, जो आरहेंस थे, ये एक European years थी, ये लोग इंडिया में entry मारे, और इन्होंने इंडिया की जो domestic classes थी, उनको subjugate किया, तो इस चीज़ को इस्तमाल करके, जो वेदिक society dominant होके बैटी थी नीचे की classes पे, इसका खंडन किया, जोतिबाफ हूले साब ने, फिर जोतिबाफ हूले साब एक और popular character को उठाया और वो था राजाबाली, अभी राजाबाली कैसा popular character था, राजाबाली कैसा popular character था, golden age का एक alternative, जैसे वेदिक काल को golden age बोला गया है हमारे civilization की, जो दिबाफ हूले जी ने क्या बोला, कि नहीं भाई, राजाबाली जी का जब समय था, तब golden civilization थी, अब ऐ ऐसा मानना था, जो माराथी society है, माराथी society के कुछ pocket में देखोगे कि आप ऐसा मानना है, कि जिस समय पे इंडिया में वेदिक invasion हो रहा था, जो Europeans थे, Aryans के form में इंडिया में घुस रहे थे, उस समय पे महराश्टर के एक बहुत बड़े इलाके पे राजाबाली का साशन था और राजाबाली की साशन को काफी अच्छा माना गया, तो राम का जो साशन का जो सिंबल दिखाये जाता ना, एक ideal society के लिए, उसके बजाए यहाँ पे जो तिपा फूले जी हैं, वो राजाबाली की साशन को एक ideal time बताते हैं, फिर उनने बोला कि कास सिस्टम को पूरी तर इनको हटाने की बात की गई, यह जो संस्कृतिक हिंदुईजम है, इसको हटाने की बात की गई, depressed communities के उनके rights देने की बात की गई, ब्रह्मी जो religion का गलत इस्तमाल करके नीचे की classes को दबाते हैं, उसको हटाने की बात की गई, तो इन सब चीजों पे फूले साव ने धिहान सावित्री भाई, इन्होंने अपनी वाइफ सावित्री भाई के साथ मिलके पूने में एक girl school खोला, विडो और remarriage movement को महरास्ट में promote करने के लिए, जोती भाई भाई फूले जी ने एक बहुत important role play किया, इन्होंने वुडे उसके लिए एक घर बनाया, पूने में 1854 में, और फूले साब को महत्मा का title दिया गया, अपने social reform work के लिए, बहुत कुछ किया, उन्होंने महरास्ट की society को reform करने के लिए, दक्यान उसी ख्यालों से बचाने के लिए, आगे चलते हैं, यहाँ पे बात हो रही किसकी, गोपाल हरी देशमुक जी की, 1823 से लेके 1892 के time period में active थे social reformer थे और rationalist थे महरास्ट के, चुरवात में इनके पास एक judge की post थी, बिटिश राज के अंदर, एक weekly publication में ये अपने views लिखा करते थे, जिनका नाम है प्रभाकर, actually यही लिखते थे इस weekly publication को, और किस नाम से लिखते थे लोग हितवारी, इसलिए इनको गोपाल हरी लोग हितवारी कहा जाता था, इनका जो publication था, जो week में एक बार चपता था, वो था प्रभाकर, social reform issues की बात करते थे, यह बोलते थे कि Indian society है, जो की नीचे की तरफ जा रही है, गत्ते में जा रही है, इसको उठाने की जुरौत है, इसलिए rational principles पे society को लाने की बात करते थे, modern सोच थी, humanistic सोच थी, secular values की बात करते थे, तो obvious ही बात है, जो Hindu orthodoxy थी, जो Hindu की जो higher classes थी, वो जो lower classes को subordinate, subjugate करती थी, दबाती थी, उसके against बोलते थे, social equality की बात करते थे, religious equality की बात करते थे, woman empowerment की बात करते थे, caste system की against बोलते थे, और यह साफ साफ बोलते थे, कि अगर हमा उखाड के फेग दो, उसको हटा दो, एक weekly publication इन्होंने और शुरू की हिदेचु नाम की, उसमें भी इन्होंने यही सब चीजने लिखी, और भी बहुत से periodicals उस समय पे छपने शुरू हुए, जिस पे, जिनको छापने में, गोपाल हरी देश्मुक जी का important role था, जैसे की इंदू प्रकाश और लोखित वड़ी, उसके आगे बात की जाए, तो next important हमारे लिए जो personality निकल के आते हैं, वो है गोपाल कृष्ण अगरकर जी, यह गोपाल कृष्ण अगरकर हैं, educationist थे, social reformer थे, महरास्ट के, तो अभी तक मैं जितने भी social reformer बता रहा हूं, यह महरास् educationist है, social reformer है, from महरास्ट, human reserve के एक strong advocate हो, जब भी आप human reason की बात करते हो, आप caste system जैसी चीजों को, religion के नाम पे नीचे के लोगों को दबाने को, इन सब चीजों को आप कभी justify नहीं कर पाऊगे, तो उस समय की जो society, जो भाया blind dependence on tradition, कि हाँ बही traditional चीज़ें अच्छी हैं, past का glorification कर रहे हैं, और इस glorification के नाम पे आप woman को दबा रहे हो, caste, casteism कर रहे हो, इन सब चीजों के खिलाफ बात के किसने गोपाल किशन अगर कर जीने, new English school के co-founder थे, deccan school education society के, और Ferguson college के ये भी co-founder थे, he was the co-founder of new education school, the deccan education society, and Ferguson college, Ferguson college के तो ये principal भी रहे थे, आप देखोगे, लोकमान तिलक जीने, एक general शुरू किया था, केसरी नाम का, केसरी महरत्ता शुरू किया था, केसरी के पहले editor कौन थे, गोपाल गणेश अगर कर, इन्होंने अपना खुद का भी एक periodical शुरू किया, जिसका नाम था सुधारक, तो याद रखेगा, सुधा फाइनली हम लोग आते हैं, servant of India society पे, देखें, यहाँ पर बात की गई है, गोपाल कृष्न गोखले साब की, गोपाल कृष्न गोखले पे जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, दोस्तों मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, आप इस वीडियो को जाके जरूर देख अठारा सो चार्चाट से लेके, 1915 के टाइम पिरड में, गोपाल कृष्न गोखले साब एक्टिव थे, इन्ने नेशनल कॉंगरेस के एक लिबरल लीडर थे, और इन्होंने बनाई थी, servant of India society, यह बहुत important सवाल है, servant of India society किस ने बनाई, तो गोपाल कृष्न गोखले जी ने बनाई, कब बनाई, 1905 में बनाई, क्या बनाने कोई और भी इन्वाल था, बिलकुल, महदेव, गोविंद, राणा दे भी इन्वाल थे, तो महदेव, गोविंद, राणा जी और गोपाल कृष्न गोखले जी ने मिलके, servants of India society बनाई, 1905 में, अभी servants of India society का नाम क्या था, काम ये था कि भाईया, इंडिया के लोगों के हित में काम करिए, और जो भी आप काम कर रहें न, अंग्रेजों द्वारा बनाएगे नियम कानून के हिसाब से करीए, मतलब अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने साथ साथ एक मोर्चा नहीं छोड़ा, अंग्रेजों के खिलाफ अंग्रेजी नियम कानून के हिसाब से आप कॉंस्टिटूशनल तरीकों से हमारी सुसाइटी को रिफॉर्म करने की कोशिश कीजे, हमारे इंडियन पीपल के रहने का जो तरीका है, उसमें बदलाव लाने की कोशिश कीजे, ठीक है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सुसाइटी म जनरल छपना शुरू हुई, जिसका नाम था हितवड़ा, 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 1911 में पबलिश होनी शुरू हुई, इसमें सुसाइटी की व्यूज के बारे में बताया गया था, फिर खास बात दोस्तों ये थी कि सर्वेंट ऑफ इंडियन सुसाइटी अपने आपको इंडियन नेशनल कॉंग्रेस जैसे और्गनाइजेशन की पॉलिटिकल एक्टिविटी से दूर रखा, इन्होंने सीधे सीधे अपने आपको सिर्फ सोशल रिफॉर मूव्मेंट्स की तरफ फोकस किया, इनका सिंपल सा सीन था कि अगर इंडियन नेशनल कॉ इसका किवल एक एम था कि इंडियन सोसाइटी को रिफॉर्म करना था, जो कि इन्होंने करने की कोशिश की, उन्ने सु पंदरा में आप देखोगे, गोपाल किष्ण गोकले जी की डेथ हो जाएगी और उसके बाद कौन चार्ज लेंगे, श्री निवास शास्त्री जी, श् भी भी education प्रोवाइट की जा सके, तो still the society is active, ठीक है, चुकि इस society ने, servant of India society ने politically अंग्रेजों को अपोज नहीं किया, और reform movement भले इन्होंने करे, लेकिन उस समय पे एक reason, मतब उस समय की सबसे बड़ी requirement क्या थी, political movement में participate करके हमारी पीछे होने की जो main वज़य थी, जो की थ अंग्रेज, उनको हटाना main चीज थी, अब चुकि servants of India society ने उस चीज में participate नहीं किया, इसलिए इनकी जो भी achievements उनको बहुत ज़द नहीं माना जाता है, आगे चलते है, social service league की बात करेंगे, सबसे पहले देखिए, social service league को बनाया किस ने, तो इसको बनाया है आपका, नारायन मलहर जोशी साब ने, तो social service league किस ने मनाया है, नारायन मलहर जोशी गोपाल किष्न गोखले के फॉलोवर थे, इसको कहां बनाया गया, social service league को तो बॉंबे मनाया गया, काम क्या था, कि जो लोग है, उनके लिए reasonable conditions of life and work लाया जा सके, लोगों की जिंदगी अच्छी किया जा सके, उनको काम करने के लिए चीज़े दे जा सके, उनको educate किया जा सके, तो school खोली गई, libraries खोली गई, rooms खोले के जहां पर लोग आके पढ़ते थे, daily nursery खोली गई, cooperative societies खोली गई, फिर भाई, वो लोग जो कि अंग्रेजी सरकार के नियम कानून से परिशान थे, court में जाना च पर theatrical performances करवाते थे, events organized करते थे, उन events के थूँ, social reform के messages ये लोग circulate करते थे, sanitary work करते थे, आप देखोंगे, नारायन मलहर जोशी जी, 1920 में, he was involved in the foundation of All India Trade Union Congress, जोशी साम नहीं, All India Trade Union Congress को found करने में एक major भूमे का निगाई, तो you can say, नारायन मलहर जोशी founded the All India Trade Union Congress in 1920, तो social service league, important हो जाता है, servant of India society, important हो जाता है, गोपाल गणिश अगरकर, important, गोपाल, देश्मुक, लोखितवाडी, important, और सत्य शोदक समाच, जोती बाई वाइफ हूले, और जो इनकी वाइफ थी, सावित्री बाई फूले, इनके सारे कि important काम जो कुछ भी इन्होंने हमारी society के लिए किये, वो हमने सब आपके साथ discuss किये, आपको हो सकता है ये वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई तो उसको like जरूर कर दीजेगा, आगे की वीडियो भी आपको जल्दी मिलेंगी, thank you for watching friends, have a great day.